हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताना चाहता हूं आप if function का यूज कैसे कर सकते हैं इन excel. देखिए, if function का यूज करना बहुत जरूरी है और बहुत अच्छे तरीके से आपको आना चाहिए, क्योंकि इसके माध्यम से आप काफी आसानी से कॉम्प्लिकेशंस को रिजॉल्व कर पाएंगे। जैसे मान के चलिए मेरे पास अभी यहाँ पे एक डेटा अवेलेबल है और मैं इस डेटा से ये निकालना चाहता हूं कि यहाँ पे मुझे वो वैल्यू मिले जहां पे सिर्फ ग्रास हो। अगर ग्रास वो वैल्यू यहाँ पे अवेलेबल है, अगर लिखा है कहीं पे तो वो यस होना चाहिए, बाकी सारा नो होना चाहिए। अगर यहाँ पे कोई वैल्यू मुझे दिख रही है और वो 100 से अगर ज्यादा है तो ही वो यहाँ पे यस होना चाहिए, नहीं तो होना चाहिए नो। अगर कोई वैल्यू मुझे यहाँ पे दिख रही है वो अगर 1000 से कम है तो ही मुझे यहाँ पे दिखना चाहिए, नहीं तो नहीं दिखना चाहिए। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के लिए, greater than, equals to, less than conditions के लिए आप यहाँ पे इफ का function आसानी से यूज कर सकते हैं। जैसे पहला एग्जांपल हम इक्वल्स टू का लेते हैं। इक्वल्स टू इफ, अभी मैं ये बोल रहा हूं कि यहाँ पे जो ये एक सेल है ये होना चाहिए इक्वल्स टू, कॉल आपको ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा ग्रास, जो भी आपको चाहिए। अगर मैं चाहता हूं कि ये वाला सेल इक्वल्स टू ग्रास है तो वो होना चाहिए यस, नहीं तो नहीं होगा तो होना चाहिए नो। ओके, ब्रैकेट कंप्लीट। तो देखो मैंने एंटर दबाया तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे एक ग्रास है इसलिए यहाँ पे लिख के आ गया यस, और इसको मैं से नीचे खींचूंगा फार्मूला को तो जहां पे ग्रास नहीं लिखा है वहां पे लिख के आएगा नो। ठीक है, अब मान के चलो मैं ये चाहता हूं कि अगर ये वाला सेल, अभी मैं दूसरी कंडीशन यूज करता हूं, अगर मान के चलो मैं ये बोलता हूं कि नहीं भाई अभी हम ग्रास से थोड़ा हट के यहाँ पे आ जाते हैं, थोड़ा फार्मूला ही चेंज कर लेता हूं मैं। ठीक है, इक्वल्स टू इफ, अभी मैं ये जानना चाहता हूं ये वाली अगर फिगर 50 से बड़ी है, ठीक है, ये वाली फिगर अगर 50 से बड़ी है तो वो मुझे दिखनी चाहिए, नहीं अगर वो दिख रही है तो वो दिखनी यस अवेलेबल है, अगर नहीं है वो 50 से ज्यादा तो लिखना चाहिए नो और ब्रैकेट कंप्लीट। ठीक है, तो देखो ये चीज 50 से ऊपर है और मैं ये वैल्यू 50 से ऊपर है, मैं इसको फार्मूले को नीचे लेके आऊंगा तो देखो सब यस होगा क्योंकि सारी की सारी 50 के ऊपर है। लेकिन अभी मैं बोलता हूं भाई मुझे जो ये जो फिगर है ना, ये जो फिगर है यहाँ पे जो डेटा है वो मुझे चाहिए 318 के ऊपर जो चीज है वही मुझे दिखनी है, उसके नीचे वाली मुझे नहीं चाहिए। तो मैं दबाऊंगा एंटर, देखो यहाँ पे पता चल गया जो चीजें 318 के ऊपर की है वही यहाँ पे यस लिख के आई है, बाकी लिख के आई है नो। अभी मैं बोलता हूं कि यार मुझे वो चीज दिखाओ जो तीन सौ, 320 के ऊपर की है या 320 इक्वल्स टू है, मतलब एक तो 320 के ऊपर होनी चाहिए या 320 इतनी होनी चाहिए, अगर है तो यस, नहीं है तो नो। तो एंटर दबाऊंगा तो देखो यहाँ पे आएगा ये 320 के ऊपर है, ये 320 के ऊपर है, देखो यस लिख के आ गया, ये नहीं है, ये सारी चीजें हैं, ये सारी चीजें हैं। अब मैं इसमें थोड़ा और फर्क करता हूं। अगर मुझे ये वैल्यू, ठीक है, ये वैल्यू मेरी 320 से नीचे होनी चाहिए, ठीक है, हो है तो मुझे यस बताओ, नहीं तो नो बताओ। तो देखो ये 320 के नीचे है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये 320 के नीचे है इसलिए यस हो गया, ये है 320 के नीचे इसलिए यस हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप if function का यूज कर सकते हो, जिसके माध्यम से आप किसी भी कॉम्प्लिकेशन सिचुएशन को आसानी से सॉल्व कर सकते हो। आशा करता हूं ये सीरीज आपको बहुत अच्छी लग रही होंगी। तो इस वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और प्लीज लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Have a nice day, bye bye.